कि देश प्रदेश लाइव देख रहे हैं बहुत बहुत स्वागत मैं है थोड़ा अपना दोस्ता है तुसी देख रहे हो अपना माल पसंद प्रोग्रम आज़ा शो बहुत ही खास है जी खास इसली क्योंकि इस शो देविच औस्टेलिया पी आर कि में मिलेगी इस बारे गल करांगे स्टूडेंट जेड़े स्टूडेंट वीजा दे जा रहे ने जिना दा वीजा में लगे खुश बहुत ने खुश पहुंज जांदे जड़े रह जांदे और जो जाना दी कोशिश करांगे जड़े उत्ते पहुंचना चाहूं देने उना लगी की की जड़ी आप्शन रहेंदी है केडिया चीजाने जिनां ते आम चाहिए उदे बारे कल करांगे क्योंकि इसले अचिक मारा एज़ेंट तीसरी चीज़ डिस्कुस करांगे काट पर्संटेज ते कि उस्टियर जाया जा सकता चौती चीज़ करांगे कि स्पार वीज़े देनाल जिडी नवी मैरेस देनाल उस्टिय बच्चा जा पाईगा के नहीं के उन्ह अनू P-R मिलेगी के नहीं मिलेगी सारी गालबाद करंदली उस सक्षिन उस अदा देता गया जिड़े काफी सालां तो इस शो देना जुड़े होई ने तो इन्हों गाइड कर दे आ रहा है ने मेरे कैंट तो पाव अमिद पार्दवाज मारा लोयर ने जिड़े एक्सपार्ट इमिग्रेशन तुम्हें ना जाल दे हूं आफ्टर जदो वीजा बच्चे पहुंच जान दे ऑन शेयर स्टूरेंट जिन्हों कहने हैं की की प्रॉब्लम फेस कर दा बच्चा पहले उधी गल करते हैं देखिए बाजी ऑस्ट्रेलिया में पी यार लेने के लिए प्लानिंग बड़ी इंपोर्टेंट है पहले से ही प्लान करना बड़ा ज़रूरी है तो मैं बात करता हूं 2001 की जब मैं खुद ऑस्टेलिया गया था एक साल की मैंने स्टडी की पी यार के लिए मैंने आइल्स का एक्जाम भी दिया मेरे जन्ने मुझे का कि हो सकता है इमिकेशन माग ले उस समय आइल्स भी मागा जाता था पी यार के लिए 7.5 मेरे बैंट थे और और विजा ओफिशन ने मैंसे आइल्स का स्कोर भी नी मांगा ठीक है विदाउट आइल्स मेरी पी यार अप्रूब हो गई 2001 की बात कर रहा 2001 में में गया था 2002 में मैंने पी यार अप्लाई की ती तीन-चार मीने बाद मेरी पी यार आ गई थी तो उस समय पी यार के लिए ना आइल्स चाहिए था ना कोई वर्क एक्सपिरेंस चाहिए था ना आपको एरिजनल एरिया में स्टड़ी करना पड़ता था ठीक है वो एक टाइम था जैसे जैसे टाइम बीता गया वैसे वैसे पी आर की है, अगर उसको हम study करें, तो जो बच्चा without any work experience, fresh बच्चा ऐस्टेलिया जा रहा है, अगर वो regional area में study करता है, पी आर के लिए apply करता है, तो उसके पी आर के chances बहुत high है, अगर कोई बच्चा मेट्रो cities में जाता है, Melbourne में, Sydney में, Brisbane में, उसके PR के chances बहुत कम है, अगर उस बच्चे के पास, इंडिया में कोई work experience नहीं है, आज की date में Australian government को migrant चाहिए regional area में, जो point system है, वो उन बच्चों को favor करता है, जो regional area में जाके study करेंगे, वहाँ पर job धोनेंगे, तुस्षी तना Australia रहे हो, आप बहुत समा पता है, basically regional area में बड़े हट के जे चोटे टाउन, पेंड होन के जी जिना नो एपर मोट कर रहे हैं नहीं, किद जा आदे regional area में, जिना रिजिनल क्या जानता है, तो की फ़रक रहे हैं तो में जो एरिया है, तीन categories में डिवाइड किया है, पहले category है metro cities, सिरफ तीन metro cities है इस category में, Melbourne, Sydney and Brisbane, इसके बाद category two and category three, यह दोनो categories regional area है, अब मैं आपको regional area की cities के नाम लेता हूँ, category two में जो regional area आता है, पर्थ आता है उसमें, एडिलेड आता है, कैन्बरा, जीलोंग, न्यू कैसल, वॉलंगों, गॉल्ड कोस्ट, संशाइन कोस्ट, होबाट, यह fully developed cities है, हर facility जो metro cities चाहे है, उसमें थी बिल्कुल, बिल्कुल, यह fully developed cities है, basically, Australian government, जिस area को regional area कह रही है, यह proper cities है, इनकी population काव है, जिसे Melbourne, Sydney and Brisbane, इहां की population बहुँ जादा होगी है, तो government चाहते है कि जो बाकी की cities है, वहाँ migrants जाएं, वहाँ जाकर जो है, employment opportunities या business opportunities वहाँ जाके develop करें, यही कारण है कि आज की date में, PR के लिए, वो बच्चा बहुत ज्यादा स्टागल कर रहा है, जो Melbourne, Sydney या Brisbane गया है, अच्छा बाजी हो की रहा है, आज नहीं बड़ी तराज़ी दिगाला है, अगे हंदाजी का, career counseling होंदी सी, बच्चा जी गल्द सोच लेके, या गल्द decision लेके आया भी हंदा सी homework करके ता, उन्हों correct किता जानता सी, भी नहीं, तू ए गल्द कर रहे हैं, तू जो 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 एक करेंगा ते नहीं आ नुक्सान ने, जो नहीं करेंगा तो आ आप पायदे ले, एले एक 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 का, PR नहीं लेक होंदे बच्चे, ए मुद्धा भी बनता है, एक कहना है देखे साब मेरे पास काफी सारी inquiries आती हैं, और मैं खुद personally अपने clients को counsel करता हूँ, अभी कल भी मेरे पास clients आये थे, उनकी first preference Melbourne थी, त्योंकि Melbourne में उनका relative है, उन्हें लगता है कि relative ह है, वो airport पर receive कर लेगा, initially help कर देगा, ठीक है, लेकिन ये सारी short term problems है, Australia a fully developed and safe country है, ठीक है, अगर for example, आप Darwin जाना चाहते हो, Darwin City में आपको airport pick up की facility university देती है, accommodation की arrangement करने की facility university देती है, आप किसी university में जाते हो, वहाँ पे आपको Indian students मिलते है, orientation program में, तो आपकी आपस में जो बा sharing के लिए accommodation भी common ले लेते हो, ठीक है, तो ये बड़ी short term चीजे है, students को इन short term चीजों को छोड़ कर, जो अपना long term purpose है, PR लेना, मेरे 15 साल के experience के साब से, हर किसी बच्चे का purpose है, basically उसी के लिए जिड़ा पहला step बच्चा चुणदा है, ओ है agent, दुज़ा है college या course, एक पॉइंट क्लियर हो गया, जे PR लेना चाहने हो, थोड़ा पहला decision जड़ा है, choice of consultant, उन्हों अपनी किनी knowledge है, Australia गया के नहीं गया, पहला जड़े बच्चे गया होना दी PR किन्या कर दी होई है, ए चीज़ा जरूरी हो जाती है, यहों आप मारा lawyer है, मारा agent है या नहीं है, तो ए चीज़ा नो मदे नज़र रख दे होए, थोड़े PR दर decision होना चाहिए है, आज उस टेलिया तर विज़े आ रहे हैं ने, बहुत कुछी ने बच्चे, विज़े Melbourne दे भी आ रहे हैं, Sydney दे भी, Brisbane दे भी, regional areas दे भी, बट फरक पता लगना है, after the completion of study, after work permit, points बेज जो पी benefit PR easy रहेगी, second benefit है, अगर आप regional area, category three का regional area, वहां जाकर study करते हो, आपको चार साल का work visa भी लेगा, after studies, अगर एक बच्चा बैचलर डिगरी करने के लिए जा रहा है, तीन साल की बैचलर डिगरी, प्लस चार साल का work visa, उस बच्चे के साथ साल secure है उस्ट्रेलिया, और PR लेना बैचलर डिगरी कंप्लीट कर ली है, कहीं के तो work visa भी खतम हो गया है, अब वो regional area में जा कर, पढ़ना जाते हैं एक साल, ताकि उनको पांच point regional area की मिल जाए, और government के काफी regional area के लिए अलग-अलग schemes भी निकलती रहती है, अच्छा सी में जए पाजी, पाजी पालिस कैनेड पाजी लिए बिलकूर बाजी देखिये, एपलीकेंट को government की requirement समझनी चाहिए, थीक है, वो आपको अपनी country में PR क्यों दे रहे हैं, क्योंकि उनको अपने regional areas डिवलप करने है, ठीक है, उनको अच्छे चाहिए, लोग चाहिए बेसिक निले है, तो वहाँ चाहिए, तो वहा पर नाइन विजा उसमें अगर आप तीन साल वहां रहते हो जॉब करते हो उसके बाद आप यार ले सकते हो पी यार लेने के बाद आगर आपने मैलवन सिड्नी ब्रीजमन मुव करना है अब डेफिनिटली कर सकते हो इत्से नहीं को हूँ और बड़ी बजिया तुस्य कहल सब्सक्राइब दिखाओ पी यार थो नूं ऑस्टेलिया दी मिल नहीं है आफ्टर पी यार जे थोड़ा उसे काम सेट नहीं तुसी मूव होड़ना चलने हो जाओ बट एक मकाम जेड़ा हो एक तो सोच के चलना पहना पानू बजी जदो बच्चा एक सोच के आंदा करो मैं मैलबर नहीं जाना जी क्योंकि मेरा दोस्त रिष्टेदार में ते रुते है या मैसल नहीं जाना है जदो उनों समझाया जाना है सभी त्रीक यह कंसल कीता जना है किन्हें अैक परसंट बच्चे ने जिन्हों समझा लिए ओजी abeth भाट सिस्टम सेश्टेशत्य समझा रहा नहीं है थोन्नों कमिशन मेलबन आले ने भी देनी है थोन्नों कमिशन रिजनल आले ने भी देनी है वो मुझे कोई बैनेफिट नहीं है क्योंकि for example cdu है cdu का campus डार्विन में भी है Melbourne Sydney में भी है काफी असे से इनिवर्स्टी जिनके रिजनल एरिया में भी campus है metro city में भी campus है लेकिन as a education consultant मुझे पता है कि मेरे client का जो purpose है वो education है और education के बाद settlement भी है मुझे बता है अगर ये बच्चा Melbourne Sydney अब management जाएगा उसके बाद दुबारा पढ़ने के लिए regional area में जाएगा अच्छे हो रहे है सिस्टम भी पहले उते चलेगे पी आर लैंड़ी फिर तो बच्चा डारेक्ट लिए में जाए महां स्टड़ी करें और इसनल एरिया डॉपर सिटीज है कम पोपुलेशन की सिटीज है मेरे अपने बहुत क्लोज में तरनाल भी हो या उस्टेलिया पहले पढ़े या फिर वक्पमेंट जो थे गया उस तबाद हुन कहीं पर होना आपना जो पीर लैनी है और प्यार ना प्रिजून कि अपूरे हुन पोओ तो यह कूल क्योंकि ग्यूंट को रिक्वार्मेंट्राइओ पये फिक अधर नो प्र मुफर इन को जीनुक्रेंट से से निटेग तो एस था पर फैले सब कॉलेच से टियाट है Todo Day जो तुसी ले रहे हो भी यूँ वांट टू टेक्ट पी आर और नॉट इस फोड़े थे जड़ा ओ लाकू उपनता है उन पाजी कहीं बच्ची आदे वीजे आगे हैं चाहे हो एक्सपर्ट तो आए या कि तो हूर आगे बच्चा को हम प्यार की पॉइंट्र एडवांस में बदाते हैं बच्चा कैसे प्यार ले सकता और सबसे इंपॉर्टन एरिया देखो दो स्टेप सबसे इंपॉर्टन है कोर्सिलेक्शन हुम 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 आपने सही कॉर्स चूज की है क्योंकि जितने भी कॉर्शेज हैं वह सारे कॉर्शेज पी यार की इसकी लोक्युपेशिन लिस्ट में नहीं फॉल करते हैं हुम फॉर एक बच्चा बिज्न बैस्टार डिगरी करना चाहता है बिसनस मैनेजमे तो कौर सेलेक्शन इस रही वैरी इमपोर्टन सेकंड है प्लेस प्लेस अव श्टुड़ी अगर आप ब्लेसदे प्लेस ऑप पॉइंट इसे और प्यार के लिए एक्स्टर पॉइंट्स और कैसे ले सकते हो एक नाटी का एकजाम होता है इंगिलिस टांसलेशन का अग्जाम ह इंग्लिश टू हिंडी आप कर सकते हो तो उसके आपको five points मिलते हैं तो क्या-क्या available options हैं क्या-क्या आपको extra activities करनी पड़ेगी PR के लिए यह हम बच्चे को बताते हैं और बहुत से बच्चे हैं वो country ही change कर देते हैं वो कहते हैं कि हम eight each IELTS में नहीं ले पाएंगे तो हम Canada चले जाता है यह New Zealand चले जाते हैं तो बच्चे को complete information advance में बिल जाती है वाजी जीडे सटे-पांच बैंड ना तुसी काफी वारी शोच गाल कीती है मैं हों फिर उना दी गाल करना चाहना है सटे-पांच जनल वीजा ले रहे है वीजा मिल रहे है चले जालगे उना दा future for the PR की देख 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 क्या इल्स मैंट साथे पांच ने इन future की में उना फ़रक रहेगा बाकी बच्चे ना दो यह बात तो confirmed है कि Australia में अगर आपने PR के लिए qualify करना है 7H या 8H लेने के बाद ही आपके points बनते है original area में भी ठीक है तो जिस बच्चे को लगता है कि 7H या 8 इस नहीं ले पाएगा उसके लिए वहाँ पर skilled migration category के थरू सेटल होना मुश्किल है लेकिन इसके लावे एक second category पर रहती है employed sponsored visas उसमें कम band score में six band में भी बच्चा PR ले सकता है उस second option रहता है बट उसमें employment genuine होनी चाहिए यह option बच्चे के लिए वेलब रहता है second आपने question पु में जाता है डिप्लोमा भी उनिवस्टी में होगी और डिगरी भी उनिवस्टी में होगा तीन साल का जो package course है यह पी आर के लिए qualify करता है को अलो है जी जी साथ शिकाल जी की पुछना चाने हो जी मेरा ना कभीर है कि मैं होने 2020 मैं कॉमर्स दे उस्टे मैं क्रेश पास की प सब्सक्राइब करते हैं अगर आप रिजनल एरिया में जाकर study करते हैं आपको वहाँ पर five points extra मिलते हैं प्लस आपको जो है तीन से चार साल का वर्क विजा मिलता है डिपेंड करता है किस category के रिजनल एरिया में study करते हो Melbourne Sydney में भी जाकर study करते हो मैं यह नहीं कहता कि वहाँ पर PR नहीं हो सकती या नहीं होगी PR हो सकती है बट points की जो requirement है आज की रेट में बहुत हाई है chances कम है जितने भी हमारे बच्चे मेल्बन Sydney Brisbane गए हुए है वो struggle कर रहे हैं आज की date में तो as compared to Melbourne Sydney में सजेस्ट करूंगा कि आप original areas को एक बर consider करो बच्चे होने हैं इननों मनावना सब्खा रहना मैं फिर द्वारा हुई सवाल थे होना क्या पेरेंट्स नों चाहिए भी थोड़ा जाये जो आप भी त्यान दें लिए बटाना हमारा फार्ज है मानना ना मानना पेरेंट्स का स्टूडेंट का decision रहता है बट मैंने जैसा ह का 50-60% क्लाइंट्स समझदार हैं पेरेंट्स को पता हम इतना पैसा लगा रहे हैं अगर पी आर नहीं मिलेगी बच्चा वापीस आ जाएगा तो क्या फाइदा है हो याभी है पाजी पहला जी हम नहीं समझ रहे तो साड़ा मौटिव है यह तो हमनों समझा हूंगा जी हलो हलो है अलो है रस्काल जी अलो है जिंक फून के तरह कि दिसकनेक्ट हो गया जी तसी रहें जी रहें चिरह के कॉल करो जी तसी इती ही है फूडेश वाला दे जवाब देन लिए हलो है अलो थांड़ जी इस देंज जाए जी मैं की पोचना चाने है अजर में अज्व शूराकिन नहीं को मिलखा टाइंड हम् आपका उस्टरेलिया का उस वीजा अपर्व साफ्जरी नहीं करना चाते हैं तो आप कीक जो कॉस been करके लिए फिर्टलिया को यूजर करा सकते विधा के लिए इस सब्सक्राइब करें बाप करें नवी नहीं नहीं जाएंगे यह एक साल पुराणी चाहिए देखें बाजी जिनकी रीशेंड मेरेज हुई है अगर तीन चार पांच महीने पुरानी भी शादी है उनके लिए बी ऑप्शन्स आफ नवे बी आप्शेंट फुर्स करने अच यह जो रिक्वार्मेंट है यह मैसी की रिक्वार्मेंट नहीं कि शादी एक साल पुरानी होनी चाहिए यूदिवस्टी ने अपनी रिक्वार्मेंट बना रखी है इंडियन स्टुन्ट्स के लिए तो हमारे पास ऑप्शन्स हैं जिनकी शादी को तीन चार या पांच बहीने लेकिन जो बैचल डिगरी के लिए जा रहा है उसका मुश्किल है क्योंकि मैक्सिम इनिवस्टी जो है वो एक्सेप नहीं गरती इस तरह के प्रफाइल को नहीं पर जो जिनके इंग्लिश में अच्छे मांक्स हैं ओवराल परसेंटेज अच्छे मांक्स किन्ने परसेंट है 65% minimum जो है requirements है अगर 65% मांक्स बच्चे के ओवराल एंग्लिश में है तो बच्चा विदाव टायल्स अप्लाई कर सकता है जी सो कोई मंदर विश्वाल पियानों लेके ओंदा होवे अपने बरे पुछना चाहूं दे हो एक्सफर्ट इमिग्रेशन दे लगलग शहरां दे विच आफिस ने उनना ओफिस दे विजिट करके भी जानकारी जड़ियों संजी का साग दे वाजी तोटी अवेलेबिल चंडीगर ओफिस में वेलबल होता हूं उसके बाद वेडनर्स दे अं थर्जडे मेरा लाडवा ओफिस है फ्राइडे और सेटरेडे में अमबाला ओफिस में वेलबल जटा हूं तो कोई भी तोनु आफिस नेड़े पहन दा जी होत्या में जी नू मिलना चाहने हो मिल साकत हूंग